हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बाजार के लिए एक बार फिर से बैड न्यूज़ आते देखने को मिल रही है, क्योंकि दोस्तों बाजार के लिए आज काफ़ी बड़ा दिन था। मार्केट बंद होने के बाद से ही वो बड़ा दिन चालू हो चुका था और कल हो सकता है कि मार्केट में दोस्तों इस न्यूज़ के कारण हमें गिरावट देखने को मिले। तो ऐसा कौन सा न्यूज़ आ रहा है वो हम देखने वाले हैं। उससे पहले हम हमारे मार्केट को कवर कर लेते हैं कि आज हमारा मार्केट किस प्रकार से ट्रेडिंग किया। तो आप देख सकते हैं मार्केट सत्रह हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये के आसपास क्लोज हुआ है आधे परसेंट की तेज़ी के साथ। उसके साथ ही अगर हम देखेंगे कि मार्केट दोस्तों सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये पर ओपन हुआ था, काफ़ी अच्छा गैप ऑफ ओपनिंग लिया, हाई लगाया सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का, मतलब फिर से एक बार करीब आ चुका था मार्केट अठारह हज़ार रुपये के लेवल से और थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिला इस मार्केट में। और आप देख सकते हैं क्लोज कहाँ पर हुआ और जो लो प्राइस था मार्केट का वो था सत्रह हज़ार आठ सौ उन्यासी रुपये के आसपास का। और पता है कि मार्केट ने लास्ट एक साल में करीबन चार बार अठारह हज़ार का लेवल टेस्ट किया है, एक दो तीन चार, चारों बार दोस्तों काफ़ी अनएक्सपेक्टेड गिरावट देखने को मिली। आप देख सकते हैं सोलह हज़ार के अंदर सोलह हज़ार, यहाँ पर लगभग पंद्रह हज़ार के लगभग, और यहाँ पर भी साढ़े सत्रह हज़ार के लगभग हमें गिरावट देखने को मार्केट में मिली थी। तो अब देखने वाली बात यह है कि कल मार्केट कितना गिरेगा, क्योंकि दोस्तों जिस डर था मार्केट को कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, वही चीज़ मार्केट में अगर होते हुए हमें देखने को मिले तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट क्या होता है, डर जाता है, सहम जाता है। और ख़ास करके मार्केट के वो इन्वेस्टर जो एकदम लो कैटेगरी के, मतलब छोटे इन्वेस्टर, उनको काफ़ी ज़्यादा दोस्तों मार्केट में डराया जाता है। माहौल कुछ ऐसा बनाया जाता है कि माल सस्ते दाम पे बेच दिया जाए, ठीक है, और दोस्तों जो दूसरे जन है, जो बड़े इन्वेस्टर है, वो खरीद ले। अब देखिए अभी यहाँ पर जो न्यूज़ आ रही है वो न्यूज़ के बाद दोस्तों जितनी भी रेटिंग एजेंसी है वो सभी पूरे मार्केट की रेटिंग को डाउन कर देंगे, या जितने भी दिग्गज Stock है उनकी रेटिंग को डाउन कर देंगे, जिसके कारण दोस्तों उनमें काफ़ी ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिलेगी, इस मार्केट में भी प्रेशर देखने को मिलेगा और जिसके कारण दोस्तों वो नीचे से काफ़ी अच्छी बाइंग कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों इस गलत फहमी में मत रहना। देखिए मार्केट में उतार चढ़ाव तो चलते रहता है, ये ज़रूरी नहीं है कि अठारह हज़ार का लेवल परमानेंट है, ठीक है, कभी ना कभी तो उसको ब्रेक होना पड़ेगा। आज नहीं तो दोस्तों दो साल बाद तो ये लेवल ब्रेक होगा ही, ठीक है। किसी ने सोचा था कि पेंडेमिक में मार्केट सत्रह हज़ार पाँच सौ तक आया है तो क्या हमें अठारह हज़ार का लेवल देखने को मिलेगा? लेकिन दोस्तों पेंडेमिक में सब यही सोच रहे थे कि किसी के पास पैसा नहीं है, सबकी प्रॉब्लम आ गई, बहुत सारे जन की जॉब चले गई, बहुत सारे जन को खाने के कुछ नहीं, पीने के कुछ नहीं। लेकिन दोस्तों देखा मार्केट में हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा पैसा दोस्तों पेंडेमिक के टाइम पे ही डला था, सबसे ज़्यादा DEMAT ACCOUNT उसी समय में ओपन हुए थे और मार्केट यहाँ से दोस्तों यहाँ तक आते हुए देखने को मिला था, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान से निकाल दीजिए कि मार्केट में काफ़ी बड़ी गिरावट हो सकती है, हमारे पोर्टफोलियो दोस्तों जीरो हो सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है। गिरावट अगर होगी तो एक लिमिटेड पीरियड के लिए हमें देखने को मिलेगी। ये सब चीज़ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि दोस्तों आप लोग डरे नहीं, ठीक है। और, और भी आप बहुत सारे वीडियो देखेंगे, वहाँ पर आपको नेगेटिविटी देखने को मिलेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिएगा, ठीक है। चलिए जो न्यूज़ है सबसे पहले उसको कवर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ और इंडिया का जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जिसे हम सीपीआई बोलते हैं, वो सीपीआई दोस्तों यहाँ पर लगभग सात परसेंट के आसपास हमें आते देखने को मिल रहा है। जो फोरकास्ट आया था वो six point nine zero percent के आसपास का था, बढ़ के ही आया था दोस्तों फोरकास्ट भी, क्योंकि प्रीवियस में दोस्तों जो इन्फ्लेशन का नंबर था वो six point seven one percent हमें देखने को मिल रहा था। ये कब का था? ये अगस्त मंथ का था, ठीक है। ओ सॉरी, ये जुलाई मंथ का था और ये अगस्त मंथ का आने का अनुमान था, लेकिन अगस्त मंथ का जो सीपीआई का इन्फ्लेशन नंबर आया है महंगाई का, वो सात परसेंट के आसपास आने देखने को मिला है, ठीक है। सभी जगह दोस्तों अनुमान तो इसका लगाया गया था, लेकिन दोस्तों सात परसेंट के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम बाकी का भी देखें तो आप देख सकते हैं जैसे कि सबसे हाई पे कहाँ पर चले गया था, मई में लगभग दोस्तों ये seven point seven nine percent के आसपास चले गया था, फोरकास्ट और कुछ था, ठीक है। उसके साथ ही आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये कम होते हमें देखने को मिला था, लगभग पाँच महीने के नीचे आ चुका था, लेकिन दोस्तों इस बार फिर से ये बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। तो यही दोस्तों मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हमें प्रेशर डालते हुए देखने को मिलेगा। और आरबीआई का दोस्तों काफ़ी बड़ा एम देखने को मिल रहा है। अब देखिए आरबीआई का क्या एम देखने को मिल रहा है। आरबीआई बोल रही है कि आने वाले मॉनेटरी पॉलिसी में हम रेट को हाइक करेंगे, रेट को हाइक करेंगे। आज का दिन इसलिए बढ़ा था दोस्तों क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए इतना आ जाता या इससे भी नीचे आता, ठीक है, तो मार्केट बहुत अच्छी तेज़ी दिखाता। और जो हमारे शक्तिकांत दास जी है दोस्तों वो एकदम लिमिटेड पीरियड में क्या करते हैं दोस्तों, अपने रेट को हाइक करते। अब यहाँ पर इन्फ्लेशन फिर से बढ़ने लगा है तो उनको थोड़ा सा अग्रेसिव होना पड़ेगा, कुछ कॉमेंट्री वो ऐसी करेंगे जिसके कारण मार्केट के ऊपर प्रेशर हमें देखने को मिलेगा और जो बड़े इन्वेस्टर है दोस्तों वो नाखुश होते देखने को मिलेंगे। सबसे बड़ा पॉइंट तो ये है। सेकेंड सबसे बड़ा पॉइंट ये कि दोस्तों उनका एक साल का टारगेट है, एक साल के अंदर अंदर, एक साल के अंदर अंदर उनको इन्फ्लेशन को चार परसेंट के करीब लेके आना है। और यूएस का, यूएस का दोस्तों क्या देखने को मिल रहा है टारगेट दो परसेंट का। ये टारगेट हमारा टारगेट तो चलो ठीक है चार परसेंट का, कोई दिक्कत नहीं, यूएस का टारगेट है दो परसेंट का, दो परसेंट का टारगेट काफ़ी ज़्यादा हो जाता है दोस्तों। अब इसी महीने, इसी हफ्ते दोस्तों क्या होने वाला है, यूएस का भी इन्फ्लेशन नंबर हमें सामने आते देखने को मिलने वाला है और वहाँ पर भी अगर बढ़ोतरी होती है दोस्तों, ठीक है, तो रेट तो पॉवेल साहब हाइक करेंगे, उन्होंने बोल दिया हम पिचहत्तर बेसिस पॉइंट तक रेट तो हाइक करेंगे, अनुमान भी यही है। अगर वहां पर भी इसी तरह से दोस्तों इन्फ्लेशन हाई होता है तो वो लगभग एक बेसिस पॉइंट तक भी दोस्तों क्या कर सकते हैं, अपने रेट को हाइक कर सकते हैं, जिसके कारण दोस्तों हमें प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। मतलब दोस्तों इस महीने, क्योंकि इस महीने काफ़ी ज़्यादा मार्केट में उतार चढ़ाव हमें देखने को मिल रहा है, कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी हमें देखने को मिल रही है, डाटा पॉइंट भी सामने आते देखने को मिल रहे हैं। तो देखते हैं कल का मार्केट किस प्रकार से रहता है। और भी कुछ नेगेटिव पॉइंट है जो सामने आ रहा है उसको देख लेते हैं अभी।
तो दोस्तों वो नेगेटिव पॉइंट सामने आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग क्रूड ऑयल का प्राइस है ना एक बार फिर से हाइक होते देखने को मिल रहा है। लगभग 94 डॉलर के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, 85 डॉलर के पास चले गया था, तो इसमें भी काफ़ी तेज़ी देखने को मिल रही है, जिससे मार्केट एक बार फिर से डर सकता है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे यहाँ पर दोस्तों करीबन 85% का जो क्रूड ऑयल है वो बाहर से बुलाया जाता है। अगर क्रूड ऑयल का जो प्राइस एक बार फिर से इंक्रीज़ होने लगा तो जो हमारा इम्पोर्ट बिल है वो फिर से महंगा होगा, जिसके कारण हमारे इकोनॉमी और हमारी जो जीडीपी है उस पर काफ़ी ज़्यादा दबाव देखने को मिलेगा। और बहुत सारी कंपनियों का दोस्तों crude oil important raw material भी है, ठीक है, तो उनका भी प्रॉफिट मार्जिन गिरेगा, जैसे क्यू टू के नंबर में, क्यू थ्री के नंबर में, तो दोस्तों वो भी मार्केट में प्रेशर हमें डालते हुए देखने को मिलेगी। एक और ये नेगेटिव पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पर हम आए हैं दोस्तों डॉलर इंडेक्स को देखने। खैर डॉलर इंडेक्स अभी क्लोज है, आ, देखते हैं कि अभी यूएस मार्केट ओपन होने वाला है, जब ये किस प्रकार से ट्रेडिंग करेगा। दोस्तों ये बढ़ना नहीं चाहिए, ये जितना बढ़ेगा हमारा जो इंडियन करेंसी है दोस्तों वो उतना कमज़ोर होगा, ठीक है। तो इंडियन करें जो हमारा करेंसी है वो भी अगर कमज़ोर होगा तो वो भी हमारी इकोनॉमी और जीडीपी पे क्या करेगा, असर डालेगा। अभी टॉप फाइव में हमारी इकोनॉमी जीडीपी आ चुकी है, ठीक है, उसको टॉप थ्री में लाने की कोशिश हो रही है गवर्नमेंट की। और शक्तिकांत दास जी दोस्तों जिस प्रकार से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में लगे हैं, ठीक है, उसी प्रकार से अगर लगे रहते हैं तो दोस्तों जो सात परसेंट अभी हमें देखने को मिल रहा है एक बार फिर से बढ़ते हुए, ये बहुत जल्दी कम हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगा दोस्तों, बिल्कुल भी आप लोगों को डरना नहीं है, ठीक है। ये इन्फ्लेशन ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है, सभी जगह काफ़ी मतलब लो कॉस्ट कर दिया गया था, रेट को सभी जगह गिरा दिया गया था, जिसके कारण दोस्तों जो इन्फ्लेशन है उसको बढ़ने का काफ़ी बड़ा मौका मिला था। लेकिन अभी फिर से रेट को हाइक किया जा रहा है दोस्तों सभी जगह, ठीक है, तो डेफिनेटली वो क्या हो सकता है, नीचे आ सकता है। देखते हैं अब कल का मार्केट हमारा किस प्रकार से रहने वाला है, ठीक है। तो ये था मार्केट के रिलेटेड अपडेट। तो इस पॉइंट को दोस्तों आप लोग भी कवर कर सकते हैं, इस न्यूज़ को भी आप काफ़ी अच्छी तरीके से रीड कर सकते हैं और भी इसके रिलेटेड एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे से बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।